हैं तो हेलो दोस्तों कैसे आप सब तो दोस्तों किसी भाई ने कहा कि पैट्रोल और दूद को एक साdh mix करो फिर तो आज की वीडियो हमें यहींगे देखने वाला है कि जब हम डारेक्ट दूद में इनो को डाल लेंगे तो भी दूद फड़ जाएगा तो हम सबसे पहले इनो को पेटरोल में डाल लेते हैं तो चली हम इनो को अच्छी तरह से फाड़ करके फिर इसको पेटरोल में पहले डाल लेंगे तो इनो को पेटरोल में डालने से उसके बाद इसम अब तो दोस्तों इसमें इनो मिलाने के बाद इसको अच्छीतर से थोड़ा मिक्स कर लेते हैं उसके आप इसमें गुध डालते हैं तो गाईज आब इसमें जैसे हम दूध डालने डालना शुरू कर दिया है और आप देख सकते हैं कि जो पैट्रोल है वो धेरे-धेरे उपर की तरफ आ रहा है और दूद नीचे जा रहा है तो आप जहाँ देख सकते हैं कितना कमा का रेक्षन देखने को मिल रहा नीचे और आप देख सकते हैं जो दूद है वह अपने आप बाहर निकल रहा है यह फट गया है दूद लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं अपने आप यह नीचे से फिर यह अपने आप बाहर निकल रहा उपर की तरफ पेट्रोल सारा उपर आ चुका है और दूद नीचे चला गया लेकिन फिर भी नीचे से ये दूद बाहर की तरफ निकल रहा करके अपने आप तो दोस्ता यह reaction होता है इसको हम थोड़ा और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं तो दोस्ता है तो दोस्ता यह writesσन होता है जब हम पे ट्रूल में दूद को मिलाते हैं लेकिन बुठी हुआ यह अभी और भी ऐच्छी तरह से होने वालतो इसомें हम एक और इनुओं इसमें इसमें मिला देते हैं फिर देखते हैं यह रियक्षिन के अच्छी तरह से और इसको थोड़ा सा अगर हम मिक्स करते अच्छी तरह से तो फिर ये रियक्शन देखने को मिलेगा तो इसको मिक्स कर लेते हैं पहले और आप देख सकते हैं किस तरह का बाहर फैक रहा है अपने आप तो इसको थोड़ा और मिक्स करते हैं फिर देखना क्य reaction है आब देख सकते हैं लेकिन फिर वह रेक्ष्षन काफी कमाल का punishment when वो उपर की तरफ आज चुका है आप पट्रोल हलका होता है अपको पता कि पेट्रोल का जो कोई भी तैल होता है वो हलका होना के कारण वो ऊपर कि तरफ तेरने लगता है इसलिए पैट्रोल उपर आ चुका है लेकिन जो दूद है वह भी नीचे से अपने आप बाहर निकल रहा है फट करके तो यह रियक्शन होता है जब हम पैट्रोल को पैट्रोल में दूद को मिक्स करते हैं तो तो दोस्तों यह था कमाल का वीडियो आ अपने आप बाहर निकल रहा है तो दोस्तों देखा आपने कि जब हम पैट्रोल और दूद को एक साथ मिक्स करते हैं तो क्या रियक्शन होता है तो दोस्तों मैं अमीद करता हूं कि आज की वीडियो में आपको कुछ नया देखने को मिला होगा और वीडियो आपको पसंद आगा हो तो वीडियो को आप लाइक कर देजिए शेर कर देजिए और अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राब कर देजिए मिलते हैं पर किसी नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जय इंद जय भारत